हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपका अपना दोस्त इंजीनियर मासूम। देखिए बच्चों, आज मैं पढ़ाने के व्यू से नहीं बल्कि कुछ बताने के व्यू से आया हूं। बहुत सारे बच्चों ने कमेंट किया था और रिक्वेस्ट किया था कि सर आप एक पढ़ाई के ऊपर वीडियो बनाइए और उसमें यह बताइए कि एग्जाम के समय कैसे पढ़ाई करना है और किन-किन बातों को फॉलो करना है। तो आप लोग बहुत ही ध्यान से सुनिएगा, मैं उसी के ऊपर आज चर्चा करने जा रहा हूँ। मैं आज पढ़ाने के लिए नहीं बल्कि कुछ इन्फॉर्मेशन देने के लिए आया हूँ और वह इन्फॉर्मेशन आपके एग्जाम में बहुत ही कारगर साबित होगा, यह मेरी आपसे गारंटी है। देखिएगा, इसलिए वीडियो को पूरे अंत तक देखिएगा, बीच में मत छोड़ के जाइएगा, क्योंकि मैं बहुत ही अच्छा अच्छा यहाँ पे तरीका और अपने एक्सपीरियंस शेयर करने जा रहा हूँ कि पढ़ाई के समय कैसे आपको स्टडी करना चाहिए और किन किन बातों पर ध्यान रखना चाहिए और किन किन बातों को इग्नोर करना चाहिए। तो छः बातें बताऊँगा, तो मैं यहाँ पर टोटल आपको पाँच छः बातें बताऊंगा। अगर आप इन पाँच छः बातों को फॉलो कर लेते हैं सिर्फ पंद्रह दिन के लिए, क्योंकि आपका एग्जाम कितना दिन है, मैट्रिक एग्जाम कितना दिन बचा हुआ है, तो दस से पंद्रह दिन। तो दस से पंद्रह दिन अगर मेरे आप इन बातों को फॉलो कर लेते हैं तो लाइफ में आज बहुत ऊपर जाइएगा, यह मेरी आपसे गारंटी है। तो देखिए बाबू, नंबर वन बात क्या है, तो सोशल मीडिया। सोशल मीडिया कहने का मेरा तात्पर्य यह है कि अगर आप मोबाइल में अनयूजुअल चीज़ करते हैं जो आपका ज़रूरी नहीं है, जो पढ़ाई से रिलेटेड नहीं है, तो उसको आपको इग्नोर करना पड़ेगा। जैसे मैं आपको, आप व्हाट्सएप से चैटिंग करते हैं किसी से, अपने दोस्त से करें, अपने गर्लफ्रेंड से करें या किसी से करें। मोबाइल में अगर आप मूवी देखते हैं या टीवी देखते हैं या बिना ज़रूरी का कोई चीज़ करते हैं जो पढ़ाई से रिलेटेड नहीं है, तो सब क्या है आपका, सब अनयूजुअल चीज़ है, सब का सब आपका बेकार चीज़ है, तो उससे आपको दूर रहना है। मान लीजिए यूट्यूब पे आपका क्लास चलता है, तो क्लास का एक टाइम ही होगा ना कि इसी टाइम में क्लास चलता है, या सर आपके टेलीग्राम पे पढ़ाते होंगे, कोई भी रीजन हो सकता है, तो उसका एक टाइमिंग रहता है, तो उसी टाइम में आपको मोबाइल को छूना है। अगर 24 घंटा आप मोबाइल के साथ सुतिएगा, उठिएगा, बैठिएगा तो काम चलने वाला है? नहीं काम चलने वाला है, आपको छोड़ना पड़ेगा, क्योंकि 15 दिन तो आपको एग्जाम बचा हुआ है और 15 दिन में मोबाइल के साथ सोइएगा, उठिएगा, गाइएगा, नाचिएगा उसी के साथ, तो काम चलेगा नहीं। तो आपको मोबाइल को एकदम दूर रख देना है। जब भी पढ़ाई कीजिए मोबाइल को अलग रख दीजिए, क्योंकि जब भी मैसेज आता है ना तो हमारा माइंड उधर चला जाता है कि किसने मैसेज किया, क्या भेजा, क्या नहीं भेजा, तो उन सब दुनियादारी को भूल जाइए। आपको दुनिया में क्या हो रहा है नहीं हो रहा है उसको आप भूल जाइए अभी फ़िलहाल के पंद्रह दिन के लिए। तो एक नंबर में क्या बताया कि आपको, आपको सोशल मीडिया से क्या रहना है, तो बहुत दूर रहना है। सोशल मीडिया पे आपको ध्यान नहीं देना है।
फिर देखिए, दूसरा बात यह है कि पढ़ाई करने का कुछ समय होता है कि किस समय आपको पढ़ाई करना है और किस समय आपको पढ़ाई नहीं करना है। तो देखिए, जो पढ़ाई करने का सबसे बेस्ट तरीका है ना, वो मॉर्निंग होता है। इंडिया का मैं बात कर रहा हूँ, इंडिया में पढ़ाई करने का जो बेस्ट समय है वह आपको मॉर्निंग का समय है। पाँच बजे उठ जाइए, पाँच से आठ पढ़िए या पाँच से नौ। अगर सुबह में और उठ सकते हैं तो चार बजे उठ जाइए और चार बजे से लेकर आठ बजे तक पूरा रौंद दीजिए गाड़ी को। तो देखिए, पढ़ाई करने का सबसे बेस्ट तरीका क्या है, सबसे अच्छा समय क्या है, तो चार बजे से लेकर आठ बजे तक या पाँच बजे से लेकर आठ बजे तक। और दिन में भी पढ़ना है, ये नहीं कि सुबह सिर्फ सुबह में पढ़ लिए तो काम हो गया, तो ऐसा नहीं है। आपको दिन में भी पढ़ना है, दिन में जब समय मिले तो पढ़ना है। आपको तो और किसी बात पर ध्यान देना ही नहीं है। इस इन पंद्रह दिनों में सारे दुनियादारी को भूल जाइए, जो भी हो रहा है नहीं हो रहा है उससे कोई मतलब नहीं रखना है। सिर्फ माइंड कंसंट्रेट, अपना फोकस रखना है तो सिर्फ स्टडी पे और कहीं नहीं। दुनिया में क्या हो रहा है सब भूल जाइए, आपको कुछ काम नहीं देगा, कोई काम नहीं देगा। आपको दोस्त यार भी भूल जाते हैं समय आने पर। ये आपका एक स्टडी, आपका पढ़ाई ऐसा चीज़ है कि आपको हरदम साथ देगा और आप आपसे कोई इसको चुरा भी नहीं सकता है। तो डेली पाँच से आठ बजे आप पढ़ने की कोशिश करें या चार से आठ मॉर्निंग में पढ़ने की कोशिश करें। बात नंबर तीन यह है कि आप जंक फूड ना खाएं। कहने का मतलब है फास्ट फूड ना खाएं, जैसे पिज़्ज़ा, बर्गर, चाउमीन, अंडा, ये सब है ना, बाजारू चीज़ ना खाएं। देखिए बाबू, क्या होता है, बहुत बच्चे बाजारू चीज़ खाने लगते हैं। बाजारू चीज़ खाने से अभी ठंडी का दिन चल ही रहा है, इसमें आपका पेट खराब हो सकता है, आपको बुखार हो सकता है। तो देखिए, एग्जामिनेशन के समय ना अपना ख्याल खुद से रखना पड़ता है। जब एग्जामिनेशन आता है ना तो अपना ख्याल खुद से रखना पड़ता है। अगर आपकी तबीयत ख़राब हो जाएगी तो किसको लॉस होगा? आप तो देखिए, यही आपके दस साल का मेहनत का फल मिलने जा रहा है, यही दस साल का मेहनत का फल आपका मिलने जा रहा है। पीछे एग्जाम हुआ, एक पहले की दूसरी, तीसरी, चौथी, पाँचवीं, छठी, सातवीं, आठवीं, नौवीं, उसमें कोई नहीं पूछा कि आपका रिजल्ट क्या आया नहीं आया, उसका कोई ज़रूरत भी नहीं पड़ता है। लेकिन दसवीं में सबका ध्यान रहता है, आपके दस साल का कमाई यही है, मेहनत यही है। अगर यहीं पे आपका तबीयत ख़राब हो जाए तो क्या, देखो कितना भी अच्छा गाड़ी रहे, कितना भी गाड़ी अच्छा रहे, अगर उसका पंचर हो जाएगा, कील हला देंगे तो कितना दूर तक जाएगी वो? जाएगी एक साइकिल उससे आगे निकल जाएगी, एक साइकिल उससे आगे निकल जाएगी। इसलिए अपना ख्याल रखना है, अपना सेहत का ख्याल रखना है। सिर्फ रोटी चावल दाल खाइए, घर का सामान खाइए, बाजारू सामान मत खाइए। एग्जाम हो जाता है, खूब फुचका खाइए, खूब बर्गर खाइए, खूब चाउमीन खाइए, कोई नहीं रोकेगा आपको। जब एग्जाम आपका बीत जाता है तब खाइए वो सब। फिलहाल के लिए उसको बंद कर देना है। जितने भी जंक फूड है, बाजारू फूड है, सबको आपको बंद करना है। खाना नहीं है उसको, खाइए मत बाबू, अपना सेहत का ध्यान रखिए। आप रहिएगा तभी ना एग्जामिनेशन दीजिएगा। बोलिए, क्या मैं गलत बोल रहा हूँ? नहीं।
देखिए, चार नंबर बात यह है आपसे, आप एक रूटीन बनाइए, आप एक रूटीन बनाइए। जब भी आप सोने जाते हैं तो उस समय डायरी उठाइए या आप कॉपी ही उठाइए और उसमें अपना डेली रूटीन को नोट कर दीजिए कि मतलब हमको कल सुबह में यह काम करना है, कल पूरे दिन भर में यह काम कर लेना है, इतना पढ़ाई कर लेना है। आप ऐसा लिखिए, रात में लिखिए और सुबह उठिए तो उस बात को फॉलो कीजिए, उस बात को फॉलो कीजिए। आप ऐसा कीजिए कि हमको कल यहाँ से यहाँ हर हाल में पढ़ाई कर लेना है। या और देखिए, पांचवा बात आपसे यह है कि जब भी आप स्टडी करते हैं तो लगातार स्टडी मत करते रहिए, बीच में कुछ ब्रेक भी लीजिए। ब्रेक में क्या कर सकते हैं आप, मन है तो क्रिकेट खेल लीजिए आधा घंटा, मन करता है तो बुक उठा के पढ़ लीजिए आधा घंटा कोई कहानी वाला, मन करता है तो यूट्यूब में चले जाइए, वहाँ पे मोटिवेशनल स्पीकर को देखिए जो मोटिवेट करता है, आपके लाइफ के बारे में सोचता है, आपको अच्छा बनाने की कोशिश करता है। अब ये नहीं कि गए उसमें यूट्यूब पे और गाना बजाना देखने लगे खेसरिया के, तो ना, वो सब नहीं। मोटिवेशनल स्पीकर को सुन सकते हैं, मतलब पढ़ाई करते हैं तो उसमें आधा आधा घंटा आपको ब्रेक लेना है, कोई दिक्कत नहीं है, ब्रेक ले सकते हैं आप। देखिए, पांच बात तो मैंने आपको बता दिया। और देखिए, और कुछ इन्फॉर्मेशन आपको बता दे रहा हूँ मैं आपको, जैसे कि आपका एग्जामिनेशन जो है तो आपको एग्जामिनेशन से आधा घंटा पहले सेंटर पे पहुंच जाना है। एग्जामिनेशन से आधा घंटा पहले आपको सेंटर पे पहुंच जाना है हर हाल में। और अगर आपका एडमिट कार्ड पे अच्छा फ़ोटो नहीं आया है, फ़ोटो क्लियर नहीं आया है, तो आपको पहचान पत्र अपना लेके जाना है, मतलब आइडेंटिटी कार्ड। आइडेंटिटी कार्ड में क्या आ सकता है, तो आधार कार्ड लेके जाइएगा अपना। वो फोटो साफ आए या ना आए, आपको आधार कार्ड हर रोज लेके जाना है अपने परीक्षा सेंटर पे। अपने परीक्षा सेंटर पे आपको हर रोज आधार कार्ड लेकर जाना है और आधा घंटा पहले आपको हर हाल में पहुंच जाना है। देखिए, तो मैंने आपको कुछ बात बताया, मैं फिर से उसको रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले आपको क्या करना है, क्या नहीं करना है। तो सोशल मीडिया से आपको बहुत दूर रहना है, सोशल मीडिया की तरफ देखना भी नहीं है आपको, समझ आइए बात। और दो नंबर, जब सुबह पहले उठिए ना, जब सुबह आप उठते हैं तो पहले फ्रेश व्रेश हो लीजिए, थोड़ा सा टहलना है तो टहल लीजिए, उसके बाद पढ़ने के लिए बढ़ जाइए। पाँच से लेके आठ बजे तक स्टडी कीजिए या चार बजे से लेके आठ बजे तक स्टडी कीजिए। और आपको वही चीज़ स्टडी करना है जो पहले से आप पढ़े हैं, नया कोई भी चीज़ मत पढ़िए। जो पहले से आप जानते हैं, जो पहले से पढ़ चुके हैं, आपके दिमाग में नहीं है या हो, उससे कोई मतलब नहीं है। जो मतलब पहले पढ़े हैं ना, सिर्फ उसी को पढ़ना है, दूसरा कोई भी चीज़ आपको नहीं पढ़ना है तो नहीं पढ़ना है। नया चीज़ पढ़ने की कोशिश मत कीजिए। पहले का जो पढ़ के सब रखे हैं उसी को बार बार कॉपी को पढ़िए, बार बार कॉपी को पढ़िए, उसी को पढ़ना है आपको।
जानते होंगे जो तावा पे रोटी बनाते हैं, तावा पे अगर रोटियाँ को नहीं पलटेंगे तो क्या होगा, वो जर जाएगा, नहीं पलटेंगे उसमें जर जाएगा। उसी तरह आप लोग पढ़ के तो रखे हुए हैं, लेकिन उसको बार बार नहीं पलटिएगा ना तो आपको दिमागों में से उड़ जाएगा वो। तो जो पहले से पढ़े हैं सिर्फ उसी को पढ़ना है। एग्जामिनेशन के समय कोई भी नया चीज़ नहीं पढ़ना है आपको। एग्जामिनेशन के समय कोई भी नया चीज़ आपको नहीं पढ़ना है। और रोज़ सुबह उठिए, टहलिए थोड़ा सा, फिर पढ़ने के लिए बैठ जाइए। सुबह में तो आपको पढ़ना ही है हर हालत में, और दिन में समय मिलता है तो आप लोग दिन में भी पढ़िए, दिन में भी आपको पढ़ाई करना है। तो देखिए आपके लिए एक छोटा सा मैसेज था, और भी इसी टाइप का मैं आपको मैसेज दूंगा। अगर यह वीडियो अच्छा लगता है तो कृपया सभी स्टूडेंट को शेयर कर दीजिए, क्योंकि यह बहुत ही, और मेरा वीडियो शेयर किए नहीं किए उससे मतलब नहीं है, लेकिन इस वीडियो को पूरे व्हाट्सएप ग्रुप, फेसबुक ग्रुप, जितने भी आपको दोस्त हैं, रिश्तेदार हैं, जिसका भी एग्जामिनेशन होने वाला है, सभी को यह मैसेज दे दीजिए और इस वीडियो को फैला दीजिए, ताकि उनका भी हेल्प हो जाए और वो लोग भी समझ जाए कि एग्जामिनेशन के समय क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, और किन बातों को फॉलो करना चाहिए और किन बातों को इग्नोर करना चाहिए। यह बहुत ही इंपॉर्टेंट मैसेज है, हर पेरेंट्स के पास पहुंचाइए, हर स्टूडेंट के पास पहुंचाइए। आप लोग तो मेरे भाई समान है भाई। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, आज चैनल पर नहीं हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, और चाहते हैं कि इसी टाइप के मैं और वीडियो आपके लिए लाऊं तो कृपया एक प्यारा सा कमेंट कीजिएगा और बोलिएगा कि कौन सा कौन सा टॉपिक ऊपर आप वीडियो चाहते हैं या किस चीज़ पे वीडियो चाहते हैं। और मैं आप दो चार दिन पे ऐसे ऐसे मैसेज देता रहूँगा, क्या करना है आपको, क्या नहीं करना है। और आपका टाइम थोड़ा सा नज़दीक आ जाता है एग्जाम का, तो और मैं आपको ऐसा मैसेज दूंगा, हरदम आपके समक्ष आऊँगा और दो चार मैसेज देते रहूँगा। चलिए, thanks for watching my video and thanks a lot. मैं आप लोग को उज्जवल भविष्य का कामना करता हूँ। आप लोग जाइए एग्जाम में पूरा जी जान लगा दीजिए और अपना झंडा लहरा दीजिए वहाँ पे, कि आपका भी नाम रोशन हो, आपके माता पिता का भी नाम रोशन हो। चलिए बाबू, thank you so much.